दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग यहाँ पे एक Restaurant के वेबसाइट के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जहाँ पे आप डिनर वगैरह कर सकते हो। इस प्रोजेक्ट को हम एक बार ओवरव्यू लेते हैं और इसे हम ऑनलाइन लाना भी सीखेंगे कि इस पूरे के पूरे वेबसाइट को आप ऑनलाइन कैसे लेकर के आ सकते हो, ताकि अगर आप क्लाइंट को वेबसाइट बना करके दो तो ऑब्वियसली क्लाइंट को उसकी वेबसाइट ऑनलाइन चाहिए, लाइव चाहिए। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं इस वेबसाइट के डेमो का। अगर आप यहाँ पर नोटिस करो तो ये हमारा नेविगेशन सेक्शन यानी कि मेन्यू सेक्शन है। यहाँ पे हमारे पास लिंक्स लगे हैं, हमारे नेव बार है, ये हमारा एक लोगो है, ये आपका क्रॉसल या फिर स्लाइडर है, बीच में एक बटन है। ध्यान दे, ये पूरा का पूरा डिज़ाइन स्टैटिक है, H T M L, C S S, JavaScript को यूज़ करके बनाया गया है, तो इसका कोई भी बैकएंड नहीं है, ठीक है, डेटाबेस वगैरह नहीं है इसका। स्लाइडर को आप चाहो तो इस जगह से खुद चेंज कर सकते हो या नीचे इन बटन्स के ऊपर क्लिक करके भी चेंज कर सकते हो, काफ़ी अच्छा लुक है। नीचे स्क्रॉल करोगे तो ये एक सेक्शन है, आप चाहो तो इतने एरिया का फॉन्ट कलर वाइट रख सकते हो ताकि ये विजिबल हो। मैंने इमेजेस थोड़ा सा हाई क्वालिटी यहाँ पे प्रीफर किया है ताकि दिखने में अच्छा लगे। और नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे पीछे आपका एक इमेज है और ऊपर का चीज़ जो है आप स्क्रॉल कर सकते हो। यहाँ पे आपके पास फिल्टर के एक ऑप्शन है, आपका मेन्यू है, इसके ऊपर माउस लेकर के जाओगे तो आपके पास प्राइस आएगा डॉलर्स में। आप चाहे तो इंडियन करेंसी में आई एन आर लिख सकते हो कोड को एडिट करके। ड्रिंक्स पे क्लिक करोगे तो ड्रिंक्स फिल्टर होकर के आएगा, लंच पे क्लिक करोगे तो लंच फिल्टर होकर के आएगा, डिनर पे क्लिक करोगे तो डिनर आएगा। और अगर ऑल पे क्लिक रखोगे तो सारा का सारा आप लेआउट यहाँ पे देख सकते हो। ये आपके पास एक गैलरी है, अगर मैं क्लिक करता हूँ तो ये प्रीव्यू हो रहा है। आप नोटिस कर रहे हो ये सारा काम बहुत फास्ट हो रहा है। रीज़न इज़ मैंने अपनी जो वेबसाइट है उसको होस्ट करने के लिए डोमेन रेसर के hosting का यूज़ किया है, जो कि एक एस एस डी की स्टोरेज है और काफ़ी फास्ट है। हम उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। अगर मैं इस इमेज के ऊपर क्लिक करूँ तो ये मेरा इमेज है, आप देख सकते हो ये काफ़ी ज़्यादा हाई क्वालिटी इमेजेस है, स्टिल ये जल्दी लोड हो रहा है because of good hosting. So नीचे अगर स्क्रॉल करोगे तो कस्टमर के रिव्यूज़ हैं, आपके जितने भी कस्टमर्स हैं उनके रिव्यूज़ यहाँ पे आएंगे। स्टैटिक है, रिव्यूज़ भी हमने खुद ही यहाँ पे लिखा हुआ है। नीचे आपका phone number, email address, location और ये आपका एक फुटर है। नीचे आपका कॉपीराइट का सेक्शन है, Cyber Warriors यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है। और ये आप राइट हैंड साइड पे देखोगे तो एक ऊपर जाने के लिए एक एरो है, अगर आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो ये आपको स्क्रॉल करके ऊपर लेकर के आ जाएगा टॉप सेक्शन पे, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं जाऊँ तो ये एक मेन्यू का पेज है। नीचे स्क्रॉल करते हैं तो वही मेन्यू है जो हमने ऑलरेडी फ्रंट पेज पे देख लिया और नीचे का एरिया तो हमारा वही है। अबाउट अस पे क्लिक करेंगे तो ये मेरा अबाउट अस का पेज है। अगर मैं यहाँ जा करके दिखाऊँ तो अबाउट अस का जो सेक्शन था वो उठा करके यहाँ रखा हुआ है। स्टिल डिज़ाइन अच्छा लग रहा है। पेजेस को आप चेंज कर लेना, कुछ और टाइटल रख लेना। रिजर्वेशन पर जाओगे तो यहाँ पे आपके पास टेबल रिजर्वेशन करने का एक पैनल है, काम नहीं करता है, कोई बैकएंड नहीं है इसका, सिर्फ डिज़ाइन है। अगर खाली छोड़ दोगे तो फिर ये शेक करेगा और वैलिडेशन इसमें दी हुई है, ठीक है। नीचे अगेन वही एरिया है कॉमन सा। यहाँ पे आता है तो स्टफ, इसको आप चेंज करके शेफ कर लेना, ठीक है। तो आपके शेफ वगैरह यहाँ दिखेंगे। आप नोटिस करोगे इसको और माउस लेकर जा रहा हूँ तो एक अच्छा सा एक एनिमेशन आ रहा है और यहाँ पे डार्क, यहाँ पे लाइट और नीचे एक शेडो आपको देखने को मिलेगा। सोशल मीडिया के आइकन के ऊपर माउस लेके जाऊंगा तो ये रोटेट हो रहा है, देख रहे हो आप। सिमिलरली सबके ऊपर है।
तो ये आपका टीम मेंबर्स का एक एरिया हो गया। ब्लॉग पे जाओगे तो ब्लॉग का एक ऑप्शन है, यहाँ से आप ब्लॉग को रीड आउट कर सकते हो। ये एक पेज आपको मिलता है। ऊपर आता हूँ मैं और ब्लॉग में एक सिंगल ब्लॉग है, यानी कि एक सिंगल पेज के ऊपर क्लिक होगा तो आप चाहो तो उसको इसके साथ रिप्लेस कर सकते हो। ये कमेंट का सेक्शन है, ये भी डिज़ाइन किया हुआ है, बहुत अच्छा लेआउट है और यहाँ पे सबमिट कमेंट करके एक पर्सन अपना कमेंट को सबमिट कर सकता है। आप इसके ऊपर भी वैलिडेशन लगा लोगे। लास्ट में आपके पास कॉन्टैक्टस का पेज है, यहाँ पे आपको अपने गूगल मैप के साथ उसको रिप्लेस कर लेना है और नीचे आपका कॉन्टैक्टस का पेज है, किस लिए कॉन्टैक्ट कर रहे हो या कितने पर्सनस आने वाले हैं डिनर वगैरह के लिए, वो यहाँ मेंशन करना और लास्ट में सेंड मैसेज के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो ये कुछ क्विक ओवरव्यू था हमारे इस प्रोजेक्ट का। ये पूरा प्रोजेक्ट आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, डोंट वरी, ये कोई ट्यूटोरियल वीडियो नहीं है, मैं इसको बनाना नहीं सिखा रहा हूँ यहाँ पे, मैं डायरेक्टली आपको ये प्रोवाइड कर दूंगा, आप इसे डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो। हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। फिलहाल बात करते हैं कि इस प्रोजेक्ट को ऑनलाइन कैसे लेकर के आया जाए, क्योंकि मुझे इस ट्यूटोरियल के अंदर आपको मेनली ये सिखाना है कि आप किसी भी वेबसाइट को ऑनलाइन कैसे लेकर के आओगे, अपने लिए एक domain और hosting कैसे सेलेक्ट करोगे। क्योंकि आप चेक कर सकते हो ये जो मेरा वेबसाइट है ये ऑनलाइन है, ये लाइव है, कोई भी इसे पूरी दुनिया से देख सकता है। एट द सेम टाइम ये वेबसाइट हमारा डिवाइस फ्रेंडली है, मोबाइल फ्रेंडली है, तो अगर कोई भी इसे मोबाइल, टैबलेट, कंप्यूटर, लैपटॉप इस पे चेक करेगा तो ये प्रॉपर फुल्ली फंक्शनिंग है और मोबाइल के हिसाब से, डिज़ाइन के हिसाब से अपने आप को अडॉप्ट कर लेगा। आप चेक कर सकते हो, वो एज इट इज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। फुल्ली रिस्पॉन्सिव वेबसाइट जो आप कहते हो ना, ये वो है। तो आप चाहो तो इसको मोबाइल पे चेक कर सकते हो, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि फुल्ली फंक्शनिंग आपको वेबसाइट बनानी है तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक चेक करना, या फिर आप चैनल पे जाना, प्लेलिस्ट में जाना, वर्डप्रेस के प्लेलिस्ट में जा करके स्विगी और जोमेटो की तरह मैंने वेबसाइट बना करके दिखाया है, वर्डप्रेस प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। इसमें एंड्रॉयड एप्लीकेशन भी है, तो अगर कोई ऑर्डर प्लेस करेगा ना तो आपको मोबाइल के ऊपर फटाफट से अलार्म बजने लगेगा। और एक और है रेस्टोरेंट की तरह वेबसाइट, आप इसको चेक कर सकते हो वर्डप्रेस के प्लेलिस्ट में जा करके। प्लेलिस्ट में जाओगे आप चैनल पे और इस प्लेलिस्ट के अंदर आपको वो मिल जाएगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और एक बार ज़रूर चैनल के प्लेलिस्ट को जाकर के देखें, यहाँ पे आपको web designing, web development, software development, game development, programming, Ecommerce website, Google की तरह सर्च इंजन बनाना, बहुत कुछ है जो मैंने ऑलरेडी सिखा रखा है, आपको ज़रूर पसंद आएगा। सो यहाँ पे मैं आ गया अपने वेबसाइट के ऊपर। किसी भी वेबसाइट को ऑनलाइन लेकर के आने के लिए आपको कम से कम दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है। एक होता है आपका domain, एक होता है आपका hosting. ये दोनों चीज़ें एक अच्छे कंपनी से खरीदना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ domain रेसर का। अगर आप एक अच्छे ब्रांड, अच्छे कंपनी के साथ जाओगे, अच्छे hosting प्रोवाइडर के साथ जाओगे तो क्या होगा, आपकी वेबसाइट जल्दी खुलेगी। आप देख सकते हो उसका लोडिंग टाइम। लोडिंग टाइम जितना कम होगा, क्लाइंट के सामने रेपुटेशन उतनी अच्छी रहेगी। अगर आप मोबाइल के ऊपर आप किसी की वेबसाइट चेक करो, वो एक दो मिनट तक खुले ही ना, वाइट स्क्रीन रहे तो वो अच्छा नहीं लगेगा, राइट। आप छोड़ जाओगे उस वेबसाइट को। सिमिलरली अगर आपकी वेबसाइट स्लो होगी तो आपके क्लाइंट छोड़ जाएंगे, आपको कोई क्लाइंट नहीं मिलने वाला। सो बेटर है कि आप एक अच्छी कंपनी को प्रीफर करें जहां से आपको फास्ट रिलायबल hosting मिल जाए। और domain रेसर हमें एसएसडी की hosting प्रोवाइड करते हैं जो कि आपका 16 और 20 क्रॉस फास्टर है एज कंपेयर टू अदर्स। और वो आपने चेक कर लिया, मैंने आपको रिफ्रेश करके चेक करा दिया है ऑलरेडी। तो आप domain racer डॉट कॉम पे जा सकते हो। उसके बाद आपको जाना है यहाँ पे web hosting के ऊपर। web hosting पे क्लिक करोगे आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, light speed technology, pure SSD disk space, free SSL certificate, secure 20 cross faster speed है, बहुत सारी डिटेल्स आप पढ़ सकते हो। यहाँ पे आता है सारा खेल। देखो, अगर आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हो और आपका web designing डेवलपमेंट का ही काम है तो फिर आपको क्या करना है, आपको इस वाले प्लान की तरफ जाना है जहाँ पे आप एक बार बाय करो, एक साल के लिए पे कर दो और जितने मर्जी वेबसाइट उसमें होस्ट कर लो, अगले साल आपको रिन्यू करना होता है, ठीक है। अनलिमिटेड यहाँ पे आप वेबसाइट होस्ट कर सकते हो और एक domain भी आपको स्टार्टिंग में फ्री मिल जाएगा। सो, अगर आप काम करते हो इस चीज़ का, web designing वेब डेवलपमेंट का, तो ये प्लान आपके लिए सूटेबल है, ठीक है। अगर आप हो रेस्टोरेंट के मालिक या वहाँ पे काम करने वाले कोई एम्प्लॉय और आप चाहते हो इस वेबसाइट को बनाया जाए आपके रेस्टोरेंट के लिए और आपके पास और किसी वेबसाइट की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, तो आप क्या करोगे, इस वाले प्लान की तरफ जाओगे। अगर आपको एक दो और वेबसाइट चाहिए होंगी तो फिर आप 169 वाले की तरफ जाओगे, ठीक है, सिल्वर वाले की तरफ। सो, मैं ये प्रीफर कर रहा हूँ कि हो सकता है आप कोई स्टूडेंट हो या आपको एक ही वेबसाइट की रिक्वायरमेंट हो, तो हम सस्ते वाले की तरफ जाएंगे आज, बिल्कुल सस्ते में इस वेबसाइट को ऑनलाइन लाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर वर्किंग प्रोफेशनल है तो आप इसके तरफ जाओगे। क्या कर सकते हो इस प्लान में, आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, ध्यान देना एक वेबसाइट को। एक जीबी की स्पेस मिल जाएगी, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, पाँच जीबी की बैंडविड्थ, लाइट स्पीड टेक्नोलॉजी है, वेबसाइट फास्ट खुल जाएगा। जैसे जैसे वेबसाइट का ड्यूरेशन को इंक्रीज़ करोगे, hosting को इंक्रीज़ करोगे यहाँ पे ड्यूरेशन को, तो आपका प्राइस जो है वो कम होगा। मैं लोएस्ट रखना चाहता हूँ, हम सिर्फ एक साल के लिए जा रहे हैं यहाँ पे। मैं यहाँ पे व्यू मोर के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ। व्यू मोर पे क्लिक करने के बाद ये domain पूछेगा आपसे कि क्या domain name सेलेक्ट करना है, ठीक है। Domain name क्या होता है, जैसे domain racer डॉट कॉम है, गूगल डॉट कॉम है, फेसबुक डॉट कॉम है, ऐसे ही आपको क्या रखना है। मैं कहता हूँ साइबर रेस्टोरेंट रखना है मुझे, तो मैंने कहा साइबर रेस्टोरेंट। अब यहाँ पे डॉट कॉम, डॉट इन, डॉट वगैरह वगैरह बहुत सारे ऑप्शन है, जो आपको अच्छा लगता है आप उसे प्रीफर कर लोगे, ठीक है। मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मैंने कहा इंडिया का रेस्टोरेंट है तो डॉट इन सूटेबल है, डॉट इन के ऊपर क्लिक कर दिया। अगर आपको सस्ता चाहिए हो तो डॉट एक्स वाई जेड है, और भी बहुत सारे हैं, क्लिक करके देख लेना। मैं कहता हूँ डॉट इन की तरफ हम जाएंगे। इसके बाद आप क्या करोगे, आप चेक के ऊपर क्लिक करोगे कि ये नाम अवेलेबल है या नहीं है। देखो ये जो नेम होता है ये पूरी दुनिया में यूनिक होता है, एक ही पर्सन इसे रजिस्टर कर सकता है और कोई नहीं कर सकता, ठीक है। सो मेक श्योर स्पेलिंग वगैरह भी करेक्ट रखे। अगर आपको ये अनअवेलेबल बताए तो कुछ स्पेलिंग चेंज कर देना, कोई वर्ड ऐड कर देना, कुछ रिमूव कर देना। क्या था थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ लगेंगे। अगर आप डॉट एक्स वाई जेड की तरफ जाओगे तो सिर्फ सेवेंटी रुपीज़ लगेंगे। ये जो प्राइस है वो ईयरली है, एक साल का प्राइस है, ये मंथली प्राइस नहीं है, ठीक है। सो मैं डॉट इन के ऊपर क्लिक करता हूँ और चेक के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। सो हम जाएंगे डॉट इन की तरफ। ऑब्वियसली एक रेस्टोरेंट को एक्स वाई जेड देना अच्छा नहीं रहेगा। अगर आप प्रोजेक्ट बना रहे हो फिर तो आप एक्स वाई जेड की तरफ जाना, सस्ते में काम हो जाएगा। बट एक रियल प्रोजेक्ट और रियल वेबसाइट के लिए, रियल क्लाइंट के लिए डॉट इन बेटर है।
सो, ये होने के बाद आप नीचे आ जाओगे, कंटिन्यू पे क्लिक करोगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके पास आएगा आपका hosting जो आपने सेलेक्ट किया है, बेसिक वाला, सबसे पहला वाला, जो भी डिटेल्स है यहाँ पे फिर मेंशनड है। मेक श्योर यहाँ पे आपने एक साल, दो साल, तीन साल जो भी सेलेक्ट करना हो ध्यान से सेलेक्ट करें। इसकी जो प्राइस है वो एक्चुअली एक हज़ार चालीस रुपये है, लेकिन क्योंकि आप फर्स्ट टाइम यहाँ से कुछ बाय कर रहे हो, कुछ ऑप्ट कर रहे हो, तो आपको ऑफर दिया जा रहा है, ठीक है। तो ये आपको प्राइस मिलेगा। कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है, अगेन आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे अगर आपको कोई भी एक्स्ट्रा domain मिलता है आपके हिस्ट्री के अकॉर्डिंग, अगर ये पिक कर ले तो मेक श्योर उसे आप यहाँ से डिलीट कर दोगे। ये आपका hosting है, ये आपका domain है। अगर आपने डॉट एक्स वाई जेड रखा होगा तो सारा काम आपका नाइन हंड्रेड में हो जाएगा। डॉट इन जो है आपको फोर हंड्रेड का मिल रहा है करंटली, और पर ईयर है ये, और ये वाला भी, ठीक है। सो यहाँ पे आपका जो टोटल बिल है वो बारह सौ तीस रुपये का है, ट्वेल्व हंड्रेड थर्टी रुपीज़ का है। एक ही ऑप्शन है यहाँ पे, चेकआउट के ऊपर क्लिक करना है। चेकआउट पे क्लिक करने के बाद बेसिक डिटेल यहाँ पे पास करोगे, आपका नाम, आपका ईमेल एड्रेस, मोबाइल नंबर, आपका कंपनी नेम ऑप्शनल है, लिखना है तो लिखो वरना छोड़ देना। आपका एड्रेस, एक ईमेल और एक पासवर्ड जनरेट कर लेना और कंप्लीट ऑर्डर पे क्लिक करना है आपको। और नॉर्मल सा है, जैसे आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो उसी तरीके से आपको ये ऑर्डर प्लेस कर लेना है। प्लेस होने के बाद आप आ जाओगे इनके मेन पेज पे। मेन पेज पे आने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है लॉगिन का। यहाँ पे आपको वो ईमेल एड्रेस और पासवर्ड प्रोवाइड करना है जो जस्ट अभी आपने पिछले वाले पेज के ऊपर अपने ऑर्डर को कंप्लीट करने के लिए किया है। तो आप चेक कर सकते हो, मैंने इसको ईमेल और पासवर्ड प्रोवाइड कर दिया है। इसके बाद आपको लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद जितने भी सर्विसेज आपने ऑप्ट किए हैं अपने लिए वो आपको यहाँ पे नंबर्स में शो हो जाएगा। आप इस नंबर के ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद जो भी domain name आपने सेलेक्ट किया होगा वो आपको यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। मैंने एक ही domain name सेलेक्ट किया है अपने लिए, वो ऑलरेडी मेंशनड है, सो वो यहाँ पे लिख करके आ रहा है। एक ही ऑप्शन है यहाँ पे एक्टिव का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से आपको राइट हैंड साइड पे एक ऑप्शन मिलेगा log in to C panel, इसके ऊपर क्लिक करें तो ये आपका सी पैनल ओपन हो चुका है। अब देखिए वेबसाइट मेरी ऑलरेडी लाइव है, इसकी फाइलें यहाँ पे पड़ी हुई है, तो मैं इसको डिलीट मार देता हूँ और फिर इसी के ऊपर आपको ऑनलाइन लाना सिखाऊंगा, ठीक है। तो मैं यहाँ आ गया अपने सी पैनल पे, तो मैंने यहाँ पे फाइल्स को डिलीट कर दिया है। अगर मैं आपको अपनी वेबसाइट पे जा करके दिखाऊँ रिफ्रेश करके भी, तो आप नोटिस करोगे domain मेरा लिखा हुआ है यहाँ पे, लेकिन इंडेक्स ऑफ आ रहा है। इंडेक्स ऑफ का मतलब क्या होता है, कोई भी फाइल इसके अंदर नहीं है, वेबसाइट पूरी क्लीन है। तो यहाँ पे आप सी पैनल में आने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे, बहुत सारे ऑप्शंस मिल, मिलता है यहाँ पे आपको domain रेसर की तरफ से, सौ से भी ज़्यादा ऑप्शन है हर चीज़ के लिए, आप चेक कर सकते हो। फिलहाल हमें इस वेबसाइट को ऑनलाइन लेकर के आने के लिए फाइल मैनेजर से मतलब है, तो हम फाइल मैनेजर के ऊपर क्लिक करेंगे। फाइल मैनेजर पे क्लिक करने के बाद आपको सीधे सीधे जाना है public underscore H T M L के अंदर, और यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको जो मैं ये फाइल्स प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप नॉर्मल फाइलों को सेलेक्ट करोगे, अपने इस पेज के ऊपर आकर के सी पैनल पे अपलोड के ऊपर क्लिक करोगे और इस फाइल को यहाँ से ड्रैग करोगे, इस जगह पे आकर के ड्रॉप करोगे, इस बीच में आकर के। एक दो सेकंड का वेट करना, ये नीचे अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। सारा अपलोड हो गया तो आप कट कर सकते हो और दोबारा public underscore H T M L पे क्लिक करोगे तो ये आपकी फाइलें हैं। फोल्डर्स अपलोड नहीं होती हैं सर्वर में एक बार में, सो आप क्या करोगे, यहाँ आके आपको देखना है सी एस एस का एक फोल्डर है, ठीक है। तो आप यहाँ पे आ जाओगे सी पैनल पे, फोल्डर पे यहाँ पे प्लस का ऑप्शन दिख रहा है, क्रिएट कर लोगे C S S and create new folder. C S S का एक फोल्डर बन गया। इस आइकन के ऊपर डबल क्लिक करके इस फोल्डर के अंदर आ जाओगे। अपने कंप्यूटर में सी एस एस के फोल्डर को ओपन करके जो भी उसके अंदर दिखता है उसको सेलेक्ट कर लो, अपलोड पे क्लिक करो और यहाँ ला करके ड्रैग इस जगह पे आकर के ड्रॉप, ठीक है, यहाँ पे आकर के ड्रॉप। कुछ सेकंड्स के अंदर ये भी अपलोड हो जाएगा। अपलोड होने के बाद आप इसे कट कर सकते हो और आप दोबारा आ जाओगे public underscore H T M L पे, ठीक है। तो public underscore H T M L पे आकर के सी एस एस के अंदर जा करके देखें तो अपलोड हो चुका है। दोबारा आ जाते हैं public underscore H T M L के ऊपर हम लोग। अब हमें क्या करना है, और भी ऐसे ही फाइल्स हैं हमारे पास, जैसे कि फॉन्ट्स का एक फोल्डर है और उसके अंदर कुछ फॉन्ट्स पड़े हुए हैं। तो मैं यहाँ आ गया, न्यू फोल्डर क्रिएट किया, फॉन्ट्स के नाम से क्रिएट न्यू फोल्डर किया, उस फोल्डर के अंदर चला गया, अपलोड के ऊपर क्लिक किया, अपने कंप्यूटर पे आकर के इन सारे के सारे फॉन्ट्स को मैंने यहाँ से ड्रैग किया, यहाँ ला करके ड्रॉप कर दिया। सिमिलरली ध्यान दे, आपको ये सारा का सारा कुछ अपलोड करना है। अभी सिर्फ फॉन्ट्स हुआ है, फिर आपके पास इमेजेस हैं और इसके बाद आपके पास जे एस है, पी एच पी है। तो ये तीनों बचे हुए फोल्डर भी आपको इसी तरीके से यहाँ पे अपलोड करना है, ठीक है। तो सेम प्रोसीजर को फॉलो अप करते हुए मैंने यहाँ पे images, JavaScript and P H P की फोल्डर्स को और उसके अंदर के फाइल्स को अपलोड कर दिया है। ये हो जाने के बाद आप क्या करोगे, आप इस जगह पे आ जाओगे, अपने domain को जो भी आपने ऑप्ट किया है उसको ओपन कर लोगे, रिफ्रेश करके देखोगे तो आपकी वेबसाइट की फाइलें यहाँ पे शो होंगी। आप चेक कर सकते हो, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया वो एज इट इज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। और ये मोबाइल फ्रेंडली है, जैसा कि हमने पहले भी डिस्कस किया है, तो ये पूरा का पूरा थीम ही रिस्पॉन्सिव है और मोबाइल फ्रेंडली है, टैबलेट फ्रेंडली है। आप जिस मर्जी डिवाइस के ऊपर देखना ये अच्छा दिखेगा। ये वेबसाइट काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, वो आप चेक कर पा रहे हो बिकॉज domain रेसर की सर्विस यूज़ कर रहे हैं, रिलायबल है, फास्ट है, एस एस डी की स्टोरेज है, ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पे आपको लिनक्स का मिल जाता है, तो काफ़ी सिक्योर भी है। आप चाहें तो इन टैब्स को आप कट कर सकते हो, अब आपको इसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, आपकी वेबसाइट ऑलरेडी ऑनलाइन आ चुकी है। सो इन फ्यूचर अगर आपको कोई भी चेंजेस करना पड़ता है इसके अंदर तो आप अपने सी पैनल में जाके अपने फाइल को राइट क्लिक करके एडिट कर लेना, ठीक है। अब डिस्कस करते हैं कि आप ये फाइल्स कहाँ से लोगे। आप जाओगे मेरे चैनल पे, चैनल पे जाने के बाद आपको जाना है अबाउट सेक्शन पे। अबाउट सेक्शन पे नीचे स्क्रॉल करोगे तो एक ऑप्शन मिलेगा स्टोर का, आपको इस स्टोर के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा लाइव डिनर वेबसाइट फाइल्स। देखिए यहाँ पे बहुत सारी फाइल्स अपलोड होती रहती हैं, so make sure live dinner नाम से आपको एक मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना। कंप्रेस्ड फाइल है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा नहीं ले रहा मैं आपसे। सो गेट इट के ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको डिटेल्स पास कर देनी है। ध्यान दें डिटेल्स करेक्ट होना चाहिए क्योंकि आपको मोबाइल के ऊपर भी आ सकता है आपका ये फाइल का लिंक या फिर ईमेल पे आ सकता है, ठीक है। और अगर आप इंडिया से बाहर है तो कंट्री कोड के साथ आप मोबाइल नंबर प्रोवाइड करोगे।
एक ही ऑप्शन है क्लेम फॉर फ्री, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। आपके पास एक ट्रांजैक्शन आईडी आएगा, पेमेंट आईडी आएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है, और एक ही ऑप्शन मिलेगा आपको यहाँ पे डाउनलोड का। आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे डाउनलोड के ऊपर क्लिक करता हूँ। ये आप चेक कर सकते हो, ये फाइल डाउनलोड हो रहा है। मैं इसको होने दूंगा, कोई भी कट नहीं करूंगा मैं एडिटिंग के अंदर, ताकि आपको मालूम पड़े कि हाँ ये फाइल ओपन हो भी रहा है या नहीं हो रहा है। तो चलिए जी, फाइल हमारी ओपन हो गई है, डाउनलोड हो गई है। मैं एक काम करता हूँ, अपने प्रोजेक्ट के फोल्डर में आकर के एक, चलो ये पुरानी फाइल है, मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ, और जो अभी अभी डाउनलोड हुआ है मैं इसे ड्रैग कर लेता हूँ, अपने फोल्डर में ला करके ड्रॉप कर देता हूँ। ये जो बुक का आइकन आप देख रहे हो ये तभी आएगा जब आपके कंप्यूटर में विनरार एक सॉफ्टवेयर है इंस्टॉल अगर होगा तो। विनरार लिखना, डाउनलोड करके इसको इंस्टॉल कर लेना, नेक्स्ट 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 करके, क्योंकि मेरी फाइल जो है वो कंप्रेस्ड है। राइट क्लिक करना, एक्सट्रैक्ट फाइल्स के ऊपर क्लिक करना और ओके कर लेना। ये जो फाइल है आपकी ये आ गई लाइव डिनर के नाम से। इंडेक्स पे क्लिक करके दिखा देता हूँ, आपकी फाइल आपके लोकल कंप्यूटर के ऊपर प्रॉपरली विजिबल है। और अगर मैं इमेजेस के फोल्डर के अंदर जाऊँ, सब कुछ है, मैंने आपको सारा कुछ प्रोवाइड कर दिया, बता दिया मैंने आपको कैसे ये होगा। अब देखो, ज़रूरी नहीं है कि ये यहीं पर डाउनलोड शुरू हो जाएगा, नो, ऐसा कोई कंपल्शन नहीं है। तो पहले तो मैं इसको कट कर देता हूँ। ये एक्चुअली आपको ईमेल के ऊपर भी आ सकता है या फ़ोन नंबर के ऊपर भी आ सकता है, ठीक है। तो ये आपकी किस्मत के ऊपर है, रैंडमली जनरेट होता है ये। तो यहाँ पे एक ईमेल आया है मुझे, मैं इस ईमेल के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ। ईमेल पे क्लिक कर रहा हूँ तो आप नोटिस करोगे मेल आ गया मुझे, और यहाँ पे भी ऑप्शन है डाउनलोड फाइल्स का। बट इट्स बेटर कि अगर आप पहले ही डाउनलोड कर ले, अगर आपको वहाँ ऑप्शन मिलता है तो, वरना आप यहाँ से भी कर सकते हो, ठीक है। सो मेक श्योर आप जो भी डिटेल्स प्रोवाइड करें करेक्ट करें, ताकि आप इस चीज़ को डाउनलोड कर पाए। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सारी चीज़ें समझ गए होंगे कि ये वेबसाइट आपको कैसे डाउनलोड करनी है, किसी भी वेबसाइट को ऑनलाइन कैसे लेकर के आया जाता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें और कमेंट में अपना फीडबैक दें। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और मेक श्योर चैनल के प्लेलिस्ट को जाकर के देखें, आपको बहुत अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं, पसंद आएंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.